Hello friends, welcome back to my channel. और आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि हम करने वाले हैं अपने roll on वैक्सीन हीटर को रिफ़िल, क्योंकि ये एम्प्टी हो गया है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। इस तरीके का मैंने एक डेपिलेटर जो हीटर है वो मैंने बहुत टाइम पहले अमेज़ोन से मंगवाया था। मैंने इसका जो अनबॉक्सिंग रिव्यू भी आपके साथ शेयर किया था और मैंने लाइव टेस्ट भी करके दिखाया था आपको कि कौन सी जो है आपको वैक्सिंग जो है वो सूटेबल लगती है। आप देख सकते हैं कि ये पूरा जो है वो खाली हो चुका है और इसमें जो है वैक्स थी जो रीका काइंड ऑफ वैक्स होती है, I don't know कि वो ओरिजिनल थी या नहीं थी, बट कंसिस्टेंसी और क्वालिटी वाइज सेम वैसी ही थी। और ये जो है इसके साथ जो है एक कोई रिफ़िल जो है नहीं मिलती है। अगर आप रिफ़िल भी ऑर्डर कर सकते हैं, बट मुझे लगा कि शायद हमें इसको रिफ़िल घर पे करना चाहिए। और अब मैं इसमें रिफ़िल करने वाली हूँ जो नॉर्मल वैक्स आती है हमारी, जो एलोवेरा वैक्स है या नॉर्मल शुगर वैक्स, कोई भी आप शुगर वैक्स लेके इसको रिफ़िल कैसे कर सकते हैं, तो वो ही अब आज हम जो है इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो इस तरीके का अगर आपके पास डेपिलेटर हीटर है तो आप रोल ऑन वैक्सिंग अगर करना चाहते हैं तो इसको ज़रूर देखिए। आपको करना क्या है कि आपको लेना है कोई भी एक पैन जिसमें आपको पानी को जो है वो बॉईल करना है। मैंने यहाँ पे फ्राई पैन ले लिया है और वो जो पानी है उसको गर्म करने के लिए रख दिया है। आपको अपने जो रिफ़िल है उसको पानी में इस तरीके से डाल देना है और ध्यान रहे कि पानी बहुत ज़्यादा गर्म भी हो सकता है क्योंकि इसको ऑलमोस्ट बॉईल करना है तब तक, और काफ़ी टाइम तक इसको मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि कितने देर तक हम इसमें इसको रखेंगे। तो करीबन दो से तीन मिनट का टाइम ये ले लेता है जब तक आप देखेंगे कि ये जो है पूरा बॉयल हो चुका है और ये जो इसका वैक्स है ये भी धीरे धीरे इस पे से छुटना शुरू हो गया है क्योंकि हीट है तो हीट में जो वैक्स है वो स्प्रेड होनी शुरू हो जाती है। और ये जो है अपडेट है करीबन पाँच मिनट का, पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं। और इसका जो कैप होता है वो लूज़ होना शुरू हो जाता है जब भी आप इसको गर्म करते हैं, पानी में बॉयल करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ से जो कैप है वो लूज़ होनी शुरू हो जाती है। तो ये जो टाइम है इस टाइम पे आप अपने जो हीटर को जो है ऑफ़ कर सकते हैं और यहाँ से आप इसको बहुत ही केयरफुली, मैं यहाँ एक चिमटे से इसको निकाल रही हूँ क्योंकि आप इसको डायरेक्टली हाथ से या किसी भी कपड़े से नहीं निकाल सकते हैं क्योंकि पानी भी बहुत ज़्यादा गर्म है और जो आपका रिफ़िल है वो भी बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका होता है। तो आप केयरफुली किसी भी आप इसको प्लकर से प्लग करके या आप चिमटे से या किसी भी तरीके से इसको निकाल सकते हैं। आप देखेंगे कि इसमें जो है बाहर और बिल्कुल सब जगह जो है स्प्रेड होके इसकी वैक्स जो है वो लग चुकी है। इस कपड़े पे भी मुझे लगता है वैक्स लग गई है और आप देखेंगे कि मैंने इसको ना खोल लिया है, बट लेकिन ये अभी भी जो है बहुत ही मैसी है। आप देखेंगे अंदर से बाहर से पूरा मैसी है। तो आप इस स्टेज पे इसको बहुत अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। अंदर से क्लीन करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि अंदर आपको वैसे भी आप देखेंगे कि इसके कंपार्टमेंट है अलग-अलग। मुझे नहीं समझ में आया कि आज तक कि इसमें दो अलग-अलग कंपार्टमेंट क्यों बनाए गए हैं। मे बी शायद आप दो तरीके की वैक्स जो है वो मिक्स करके अगर आप इसमें करना चाहो या फिर कुछ और इसका हो सकता है ट्रिक। बट आप देख सकते हैं कि इसका जो रोलर है वो बहुत ही एक तरीके से जाम हो चुका है। हम इसको थोड़ी देर और इसमें करेंगे ताकि जो है इसकी जो अंदर की वैक्स है वो भी गर्म होके हट जाए। और इसको इस तरीके से हम थोड़ी देर जो है गर्म पानी में आप देखेंगे कि जो वैक्स है वो ऑलमोस्ट जो है वो हटनी शुरू हो गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने अपने रिफ़िल को और जो इसका रोलर है दोनों को बहुत ही अच्छे से क्लीन कर लिया है। आप इसको कैसे क्लीन कर सकते हैं कि एक हल्के से किसी भी कॉटन के कपड़े पे या किसी भी कपड़े पे आप हल्का सा ऑयल लगा के, जो भी ऑयल आपके पास में है, कोकोनट ऑयल है, आमंड ऑयल है, कोई भी ऑयल है, उसको थोड़े से कपड़े पे लगा के और उससे अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। मैंने आपको बताया कि अंदर से क्लीन करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम इसको वापस से जो है वैक्स से फिल करने वाले हैं। तो किस तरीके से हम फिल करेंगे और अगर इसको आप क्लीन करेंगे बाहर से तो आपके लिए यूज़ करना बहुत ही अच्छा हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि मैंने जो है वैक्स ली है, यहाँ पे नॉर्मल शुगर वैक्स है, आप कोई भी वैक्स ले सकते हैं। मैंने जो है अपने लोकल ड्रग स्टोर से ये वैक्स लिया है और मैं इसको कभी थोड़ा सा पोरिंग कंसिस्टेंसी में कन्वर्ट करके इसको पोर करूँगी अपने रिफ़िल में और देखते हैं कि इसका रिज़ल्ट किस तरीके से आता है। अभी आप देखेंगे कि ये थोड़ा मेल्ट होना शुरू हो गया है और यहाँ पे मैंने इसमें रिफ़िल कर लिया है अपना ये वैक्स। आप देख सकते हैं कि हाफ से ज़्यादा काफ़ी मैंने इसके अंदर रिफ़िल कर लिया। इस तरीके से आप अपने रिफ़िल को कर सकते हैं फिर से फिल, और कोई भी आप वैक्स ले सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप अगर रोल ऑन वैक्सिंग करते हैं तो आपको अदर कार्टेज जो है वो ऑर्डर करनी पड़ेगी। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।